Good morning all of you. देखिए, आज हम शुरू कर रहे हैं हमारे जो नाइन्थ साइंस है, लेसन नंबर पाँच, जीवन की मौलिक इकाई, fundamental unit of life, NCERT की जो हमारी बुक है, हरियाणा बोर्ड की जो बुक है, उसमें जो है टेक्सचुअल क्वेश्चन होते हैं, पाठ्य पुस्तक के प्रश्न होते हैं, अभ्यास के प्रश्न होते हैं। आज हम उन्हीं को कंप्लीट करेंगे आपके लिए एक्सरसाइज। देखिए, इससे पहले हमने तीन वीडियो बनाए हैं जिसमें हमने जो है जो जीवन की मौलिक इकाई पार्ट नंबर पाँच, लेसन नंबर फाइव है, इसको बारीकी से बिल्कुल डिटेल में हमने और बारीकी से थोड़ा थोड़ा पॉइंट लेकर पूरे के पूरे लेसन को हमने एक्सप्लेन किया है। और यदि आपने वो वीडियो देखे हैं तो ये जो प्रश्न उतरे हैं आपको एक झटके में समझ में आ जाएंगे, याद करने में बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगी। तो जो हमारी हरियाणा बोर्ड की बुक है साइंस की और एनसीईआरटी की बुक है, उसका हमने एक्सप्लेनेशन किया है आपके ही शब्द में, तो उन वीडियो को जरूर देखिए यदि आपने नहीं देखे हैं। तो आज का हमारा टॉपिक यही रहेगा, पाठ्य पुस्तक और अभ्यास के जो प्रश्न हम कर रहे हैं, टेक्सचुअल क्वेश्चन और एक्सरसाइज क्वेश्चन है वो हम कंप्लीट करेंगे और एक बेहतरीन तरीके से बिल्कुल छोटे-छोटे हम क्वेश्चन आंसर बनाकर आपके लिए लेकर आए हैं ताकि आपको याद करने में, लिखने में कोई झंझट ही ना रहे। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का topic fundamental unit of life, जो पाठ्य पुस्तक और अभ्यास के प्रश्न हैं। और आप देख रहे हैं आपका अपना channel Physics.edu.rajender। Channel को लाइक भी कीजिए और सब्सक्राइब भी कीजिए। तो शुरू करते हैं बिना देरी किए हमारा आज का प्रश्न। देखिए, सबसे पहला प्रश्न हमारा सिंपल सा प्रश्न है, यहीं से पाठ शुरू होता है हमारा। कोशिका की खोज किसने और कैसे की थी? दो तरह में देखिए, कोशिका की खोज जो है रॉबर्ट हुक ने सन 1665 में की थी। उन्होंने स्वयं निर्मित सूक्ष्मदर्शी से कॉर्क, ये क्या है हमारे पास, कॉर्क की पतली काट को देखा था जिसमें मधुमक्खी के छत्ते जैसी संरचना दिखाई दी थी उसको, तो उसने ही इसको बनाया था। लेटिन भाषा में यदि हम देखें, सेलुलेट का अर्थ क्या होता है, छोटा कमरा, और यही नाम कोशिका के लिए प्रचलित हो गया। सेकंड क्वेश्चन देखिए हमारे पास, कोशिका को जीवन की संरचनात्मक क्रियात्मक इकाई क्यों कहते हैं? अब देखिए भाई, सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है हमारे पास ये, कि जो हमारी कोशिका होती है उसको जीवन की संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई क्यों कहते हैं। हमने पूरा लेसन पढ़ा है, पूरा वीडियो पढ़ा है। तो जिस तरह से हमारी बॉडी जो है देखें तो छोटी-छोटी कोशिकाओं से मिलकर बनी है और ये कोशिकाएं हमारे शरीर में सभी कार्यों को अंजाम देती हैं, मतलब सारा काम वही करती हैं और संरचना भी हमारी इसी से बनी हुई है, इसलिए इसको हम जीवन की क्रियात्मक इकाई भी कहते हैं। तो डेफिनेशन करेगी, कोशिका सभी जीवों की मूल इकाई होती है, मतलब इसी से बनती हैं सभी जीव। इसकी रचना अनेक कोशिकाओं के द्वारा होती है, बहुत ही इसमें कोशिका के निरंग हैं। कोशिकाओं की आकृति और आकार उनके विशेष कार्यों के अनुरूप होते हैं, तो जैसा कार्य होगा वैसे उनका रूप होता है। कोशिकांगों के कारण ही कोई कोशिका जीवित रहती है और अपने सभी कार्य करती है, इसलिए कोशिका को जीवन की संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई कहते हैं। यही है वैसे हमारे पास कोशिका की डेफिनेशन भी है, मतलब क्या है, जीवन की संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई को कोशिका कहते हैं। यदि एक नंबर में आता है, जीवन की क्रियात्मक और संरचनात्मक इकाई को कोशिका कहते हैं। और सबसे पहले इसको किसने खोजा था? रॉबर्ट हुक ने सन सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में इसको खोजा गया था, ठीक है ना। सेकंड क्वेश्चन देखिए, जो हमारे पास कार्बन डाइऑक्साइड है और पानी है, CO2 का हम इस तरह से लिखते हैं, देखिए CO2 जैसे पदार्थ कोशिका के अंदर और बाहर जाते हैं, इस पर चर्चा कीजिए। देखिए आपने पढ़ा होगा जो हमारे पदार्थ होते हैं, यानी कि जैसे मोस्टली जो कार्बन डाइऑक्साइड है और जो पानी है वो कोशिका के अंदर जाते हैं, कभी बाहर जाते हैं, ये क्रिया कौन सी होती है ये हमें समझाना है। तो जैसे हमने वीडियो में जब बड़ा वीडियो हमने किया था इसके ऊपर, तो उसमें हमने समझाया था किस तरह से पानी की सांद्रता हम लेकर चलते हैं। देखिए उच्च सांद्रता से निम्न सांद्रता की ओर, उच्च सांद्रता से निम्न सांद्रता की ओर विसरण द्वारा कार्बन डाइऑक्साइड पानी जैसे पदार्थ कोशिका के अंदर बाहर जाते हैं। कौन सी प्रक्रिया के द्वारा जाते हैं? विसरण प्रक्रिया के द्वारा जो हमारे कार्बन डाइऑक्साइड है और पानी वो अंदर और बाहर जाते हैं कोशिका के अंदर, ठीक है ना। तो ये ही हमारे पास कोशिका का जो मुख्य काम है ये ही है कि वो पदार्थों का जो है आवागमन करती है, बाहर से मान लो कोई चीज़ अंदर जाती है कोई बाहर जाती है, तो उसको हम क्या बोलते हैं, विसरण ही बोलते हैं। एक तरह से विसरण होता है, कोशिका के अंदर कोई चीज़ जाएगी और अंदर आएगी। और देखिए कोशिका के जीवन में विसरण जल तथा गैसों का आदान प्रदान करता है, महत्वपूर्ण निभा, निभाता है और बिना विसरण के कोशिका अपना निर्वहन नहीं कर सकती। तो कोशिका के लिए विसरण जो एक इम्पोर्टेंट पॉइंट है हमारे पास, विसरण प्रक्रिया जो होती है, ठीक है ना। तो नेक्स्ट पॉइंट देखिए, इसमें हमारे पास क्या बनता है, कोशिका की तुलना में बाह्य वातावरण में उपस्थित जो उच्च होती है, इनके जो बाह्य वातावरण में उच्च होती है, जबकि ये बाहर निकल जाते हैं और जब बाह्य वातावरण की सांद्रता कम होती है तो ये अंदर आ जाते हैं। ये पॉइंट में इनका है, मैंने देखिए कोशिका में सी ओ टू तथा पानी की सांद्रता कोशिका की तुलना में बाह्य वातावरण में उच्च होती है तो ये बाहर निकल जाते हैं, और जब बाह्य वातावरण में इनकी सांद्रता ज़्यादा कम हो जाएगी तो ये कोशिका के अंदर चले जाएंगे। प्लाज्मा झिल्ली को वर्णात्मक पारगम्य झिल्ली क्यों कहते हैं? देखिए जो प्लाज्मा झिल्ली होती है हमारी, प्लाज्मा झिल्ली लिपिड और प्रोटीन से बनी प्लाज्मा झिल्ली जो है लचीली होती है हमेशा, जो पारगम्य झिल्ली का काम करते हुए कोशिका के घटकों को बाहरी पर्यावरण से अलग करती है, कुछ पदार्थों को अंदर या बाहर आने जाने से रोक देती है। यह अन्य पदार्थों की गति को भी रोकती है। विसरण प्रक्रिया में कार्बन डाइऑक्साइड तथा ऑक्सीजन इसके आर पार जा सकती है। जल के अणुओं की गति भी परासरण प्रक्रिया से होती है। जल के अणुओं की गति भी परासरण क्रिया से होती है। परासरण क्या होता है? परासरण कहते हैं जब जल के अणुओं की गति जब वर्णात्मक पारगम्य झिल्ली के द्वारा हो तो उसको परासरण बोलते हैं। क्या बोलते हैं? जल के अणुओं की गति जब वर्णात्मक पारगम्य झिल्ली के द्वारा होती है तो उसको क्या बोलते हैं? परासरण बोलते हैं। कहने का मतलब क्या है? प्लाज्मा झिल्ली अनावश्यक पदार्थों को उच्च सांद्रता से निम्न सांद्रता की ओर आने जाने देती है, इसलिए इसे वर्णात्मक पारगम्य झिल्ली कहते हैं। ये देखिए तालिका ध्यान से, क्या आप नीचे दी गई तालिका में रिक्त स्थानों को भर सकते हैं? हमें सिंपली क्या करना है, प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक कोशिकाओं में अंतर स्पष्ट करना है। देखिए ध्यान से, दोनों में डिफरेंस क्या है? प्राय आकार छोटा होता है प्रोकैरियोटिक का, एक से दस माइक्रोमीटर तक होता है और एक माइक्रोमीटर में दस की शक्ति छः मीटर होते हैं। केंद्रीय क्षेत्र बहुत कम स्पष्ट होता है क्योंकि केंद्रीय झिल्ली का अभाव होता है और उसे केंद्रीय काय कहते हैं, ठीक है ना। क्रोमोसोम एक है और झिल्ली युक्त कोशिका अंगक अनुपस्थित होता है। यूकैरियोटिक में देखिए प्राय बड़े आकार की होती है, पाँच से लेकर के हंड्रेड माइक्रोमीटर तक। केंद्रीय क्षेत्र सुस्पष्ट जो चारों ओर से केंद्रीय झिल्ली से घिरा होता है। क्लियर है पॉइंट। क्रोमोसोम एक से अधिक होते हैं। छठा क्वेश्चन देखिए, क्या आप ऐसे दो अंगकों के नाम बता सकते हैं जिनमें अपना आनुवंशिक पदार्थ होता है? बिल्कुल सही। किसमें होता है? एक तो माइटोकॉन्ड्रिया में और प्लास्टिड में अपना डीएनए अणु के रूप में होता है, जिसमें कोशिका के निर्माण और संगठन के सभी आवश्यक सूचनाएं होती हैं।
सेवंथ क्वेश्चन देखिए, यदि किसी कोशिका का संगठन किसी भौतिक अथवा रासायनिक प्रभाव के कारण नष्ट हो जाता तो क्या होता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखिए ध्यान से, बार बार क्वेश्चन आता है ये। यदि किसी कोशिका का संगठन किसी भौतिक या रासायनिक प्रभाव के कारण नष्ट हो जाता है तो कोशिका का अपशिष्ट निपटाने वाला तंत्र इनके लाइसोसोम फट जाता है और एंजाइम अपनी कोशिकाओं को पाचित कर लेते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नोट कर लीजिए ध्यान से। तो ये जो है उसको पाचित कर लेते हैं जो होते हैं ये हमारे लाइसोसोम, ठीक है ना। क्लियर पॉइंट। हम नेक्स्ट पॉइंट देखिए, लाइसोसोम को आत्मघाती थैली क्या कहते हैं? जो सातवां क्वेश्चन आपने देखा ना, उसी में ये लाइसोसोम को आत्मघाती थैली कहते हैं। जब कोशिका क्षतिग्रस्त या मृत हो जाती है तो लाइसोसोम फट जाते हैं और एंजाइम अपनी कोशिकाओं को पचा लेते हैं, इसलिए लाइसोसोम को आत्मघाती थैली कहते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन सेम यही है, ठीक है ना। दो तरह से इसको पूछा गया है, ठीक है, तो ये दो तरह से आ सकता है। क्वेश्चन नंबर नाइन, कोशिका के अंदर प्रोटीन का संश्लेषण कहाँ होता है? कोशिका द्रव्य में राइबोसोम छोटे छोटे कणों के रूप में अंतः जो द्रव्य जालिका होती है उसके तल पर तथा केंद्रक झिल्ली के ऊपर मिलते हैं, जो प्रोटीन का संश्लेषण करने में सहायक होते हैं। ये थे हमारे पाठ्य पुस्तक के प्रश्न उत्तर। तो जल्दी ही आपके याद हो जाएंगे, ऐसी हमें आशा है। यदि आपने हमारे जो दूसरे वीडियो उनको देखा है तो आपको ज़रूर जल्दी याद हो जाएंगे। तो नेक्स्ट वीडियो के लिए हम जल्दी ही हाजिर होंगे, तब तक हम आपसे लेते हैं इजाज़त। जय हिंद।